Hello friends, स्वागत है आपका आपके अपनी YouTube channel Gopal study point में। और फ्रेंड्स, आज हम इस वीडियो में लेकर आए हैं सिंपल इंटरेस्ट के पार्ट नंबर थ्री का। और फ्रेंड्स, इस पार्ट में हमने ऐसी ट्रिक को यूज़ किया है जो कि बिना किसी फॉर्मूले के साधारण ब्याज के क्वेश्चंस को हल कर पाएगी, और वो भी बहुत ही कम यानी कि चंद सेकंडों में। फ्रेंड्स, ये जो ट्रिक है बहुत ही ज़्यादा आसान ट्रिक है और इस ट्रिक के माध्यम से आप अपने क्वेश्चन को बहुत ही कम समय में हल कर पाएंगे और बहुत ही जल्दी से जल्दी हल कर पाएंगे। फ्रेंड्स, आपसे रिक्वेस्ट इतना है कि इस वीडियो को आपको शुरू से लास्ट तक देखना है और फ्रेंड्स इस वीडियो को अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों में इस वीडियो को शेयर करना है। तो चलिए फ्रेंड्स, स्टार्ट करते हैं आज का, अ, सेशन। और इस सेशन में हम लोग साधारण ब्याज के पार्ट नंबर थ्री के ऊपर डिस्कस करेंगे और इसमें हमने कुछ ऐसे क्वेश्चंस को लिया है जिसको हम बिना किसी फॉर्मूले का यूज़ करते हुए क्वेश्चंस को हल करेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन दिया है पंद्रह सौ रुपये का दो प्रतिशत साधारण ब्याज की दर से पाँच वर्ष का साधारण ब्याज क्या होगा। तो फ्रेंड्स, इसमें हमें सबसे पहले क्या करना है, सबसे पहले हम जानते हैं कि जो हम ब्याज यानी कि मूलधन को हम सौ प्रतिशत मानते हैं। सबसे पहले हर एक क्वेश्चन में आपको जो मूलधन है उसको आपको सौ प्रतिशत मानना है। तो सबसे पहले हम लिखेंगे यहाँ पर सौ प्रतिशत और इसके बाद हमारा मूलधन कितना है, हमारा मूलधन दिया गया है पंद्रह सौ रुपये। तो सौ हमने यहाँ पर लिख लिया परसेंट में और फ्रेंड्स यहाँ इसके सामने लिख लिया पंद्रह सौ रुपये यानी कि मूलधन की वैल्यू। उसके बाद फ्रेंड्स हंड्रेड के अपॉन कर दीजिए जो हमारा परसेंटेज दिया है और जितना समय दिया है उन दोनों की मल्टीप्लीकेशन। तो दर दिया है दो परसेंट इंटू समय दिया गया है पाँच, तो इसके अपॉन कर दीजिए इतना और इसके जो मूलधन है इसके अपॉन कर दीजिए हमारा साधारण ब्याज जो कि हमें निकालना है उसको मान लेंगे हम एक्स। तो बस फ्रेंड्स, हमें इतना हमें क्वेश्चन को करना है और इस क्वेश्चन का आंसर हो गया और इसको कर दीजिए बराबर और अभी कर दीजिए दोनों की क्रॉस मल्टीप्लीकेशन। यहाँ से सिंपल एक्स की वैल्यू निकाल दीजिए। तो सिंपल एक्स की वैल्यू निकालने के लिए सबसे पहले यहीं की यहीं हम इसको कट कर सकते हैं। तो ये आ गया हमारा पंद्रह सौ और एक्स इजकल टू आ गया हमारा पंद्रह गुणा दस यानी कि वन फिफ्टी रुपीज़। तो वन फिफ्टी रुपीज़ इसका क्या हो गया आंसर, साधारण ब्याज। तो आप देख सकते हैं कितनी जल्दी से हमने इस आंसर को निकाल लिया है। तो फ्रेंड्स, यदि आपको समझ नहीं आया है तो मैंने इसका सॉल्यूशन भी दे दिया है, आप सॉल्यूशंस को देख सकते हैं और अपने आंसर को वेरीफाई कर सकते हैं। चलिए क्वेश्चंस एक और देख लेते हैं जिससे आपका कॉन्फिडेंस लेवल और बढ़े। तो नेक्स्ट है क्वेश्चन फ्रेंड, छः हज़ार रुपये का प्रतिवर्ष पाँच प्रतिशत वार्षिक ब्याज की दर से ब्याज कितना है, दो हज़ार रुपये होने में कितना समय लगेगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पर हमें अब की बार मूलधन भी दिया है, ब्याज भी दिया है, लेकिन हमारे से पूछा गया है समय। तो सेम मेथड हम यूज़ करेंगे। तो सबसे पहले हम मानते हैं हंड्रेड परसेंट क्या हमारा मूलधन, तो हंड्रेड परसेंट यानी कि मूलधन है, तो मूलधन वैसे कितना दिया गया है, छः हज़ार रुपये दिया, तो इसके सामने क्या लिख लेंगे, छः हज़ार रुपया, और हंड्रेड के अपॉन करेंगे दर और समय की मल्टीप्लिकेशन। तो यहाँ पर दर हमें दिया गया है पाँच प्रतिशत, लेकिन समय हमें निकालना है, तो फ्रेंड्स उसको मान लेंगे एक्स और इसके बटे कर देंगे ब्याज। तो ब्याज हमारा कितना है, दो हज़ार रुपया। तो फ्रेंड्स यहीं पर कैलकुलेशन को सिंपल कर दीजिए, टू थाउजेंड इंटू थ्री यानी कि सिक्स थाउजेंड हो गया, थ्री इधर आ गया, तो यहाँ से हम सीधा निकालेंगे एक्स की वैल्यू। तो यहाँ एक्स की वैल्यू आएगी एक्स is equal to कितना आएगा friends, hundred upon fifteen, hundred upon fifteen, या इसको लिख सकते हैं पाँच या पंद्रह, बीस पंजे सौ, यानी कि बीस बटे तीन। तो बीस बटे तीन हमारा क्या आया, समय की वैल्यू आ गई, यानी कि x is equal to क्या आएगा, ट्वेंटी अपॉन थ्री वर्ष। ये हमारा आंसर हो गया। कभी कभी पर आंसर इसका यदि हमारा सिंप्लीफिकेशन में दिया हो तो इसको ट्वेल्व की मल्टीप्लाई करके इसको हम निकाल सकते हैं महीने में। तो सर, तो इस तरह से हमने क्वेश्चन का आंसर बहुत ही चंद सेकंडों में निकाल लिया है। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, प्रति वर्ष पाँच परसेंट वार्षिक ब्याज की दर से दो हज़ार रुपये पर कितने वर्ष में साधारण ब्याज पाँच सौ रुपये हो जाएगा। तो फ्रेंड्स इसमें भी सेम फॉर्मूला हम यूज़ करेंगे। इसमें भी हमें कितना निकालना है, कितने वर्ष, यानी कि वर्ष की वैल्यू निकालनी है। तो सिंपल हमने क्या किया था, सबसे पहले हंड्रेड लिखते हैं और हंड्रेड के सामने हम मूलधन लिखते हैं। तो मूलधन कितना दिया है हमारा, दो हज़ार रुपये, तो दो हज़ार इसके सामने लिख दिया फ्रेंड। हंड्रेड के अपॉन करते हैं दर और समय की मल्टीप्लिकेशन। तो यहाँ पर दर हमारा दिया है पाँच प्रतिशत, लेकिन समय हमारा पूछा गया है तो उसको लिख लेंगे एक्स is equal to लिखेंगे टू थाउजेंड अपॉन कितना होता है ब्याज, ब्याज मतलब पाँच सौ। अब यहीं कट कर लीजिए फ्रेंड्स, पाँच सौ चौके होते हैं दो हज़ार, और यहाँ से यदि हम x की वैल्यू निकालेंगे तो इसके यानी कि बीस हो गया, तो x is equal to कितना हो गया twenty upon twenty upon four, तो चार पंजे बीस यानी कि पाँच। तो x की वैल्यू कितनी आई फ्रेंड्स, पाँच वर्ष, क्योंकि हमें समय की वैल्यू निकालनी है। तो हमारा आंसर आया कितना, फाइव वर्ष। तो ये इसका हो गया आंसर। तो फ्रेंड्स मैंने इसका सॉल्यूशन भी दिया है, आप वीडियो को पॉज करके इसका सॉल्यूशन देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स, किसी दर से पाँच सौ रुपये का साधारण ब्याज चार वर्ष में चालीस रुपये बनता है, तो दर ज्ञात कीजिए। तो फ्रेंड्स यहाँ पर अब की बार दर पूछा गया है, इससे पहले क्वेश्चन में समय पूछा गया था। तो बहुत ही आसान क्वेश्चन है, सेम मेथड एप्लीकेबल करना है, सेम ट्रिक का यूज़ करना है और बहुत ही जल्दी से जल्दी आंसर्स हम निकाल पाएंगे। तो फ्रेंड्स सबसे पहले हम क्या लिखते हैं, हंड्रेड, और हंड्रेड के आगे लिखते हैं मूलधन। तो मूलधन कितना है हमारा, पाँच सौ रुपये का साधारण ब्याज, तो यानी कि पाँच सौ रुपये हो गया इसका मूलधन। हंड्रेड अपॉन करते हैं दर और समय की मल्टीप्लिकेशन। तो दर हमें पूछी गई है तो उसको x मान लेते हैं, समय हमारा कितना है फोर, और यहाँ पर लगा देंगे इक्वल का निशान और अपॉन हो जाएगा इसके साधारण ब्याज। ब्याज कितना दिया है, चालीस रुपया। तो फ्रेंड्स इसको सिंपल कर दीजिए, चार से एक जीरो से ये जीरो कट गई और यहाँ पर हम देखेंगे इस, इस तरह से हमारा जो फोर है, फोर से हम फोर को कट कर सकते हैं। तो x is equal to होगा हंड्रेड अपॉन फिफ्टी, यानी कि हमारा आएगा टू परसेंट। कितना आया फ्रेंड्स, टू परसेंट। बहुत ही सिंपल है, बहुत ही आसान है, बिना किसी फॉर्मूले के हम क्वेश्चन को जल्दी से जल्दी कर रहे हैं और मैं उम्मीद करता हूं कि आपको वीडियो भी पसंद आ रहा होगा। यदि आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो वीडियो को भी फ्रेंड्स लाइक करते जाइए और वीडियो को लाइक करने के साथ-साथ आपको वीडियो को शेयर भी करना है। फ्रेंड्स इसमें हम बिना किसी पेन पेपर के भी इसको कर सकते हैं यदि आप इसकी प्रैक्टिस एक से दो बार करते हैं। और फ्रेंड्स इसको बिना किसी फॉर्मूले के हम सोल्व कर रहे हैं। बस आपको क्वेश्चन का कंसेप्ट आपके दिमाग में फिट होना चाहिए। यदि क्वेश्चन का कंसेप्ट आपके दिमाग में फिट हो रहा है तो फ्रेंड्स आप बिना किसी फॉर्मूले के यूज किए हुए simple interest यानी कि साधारण ब्याज के क्वेश्चंस को चंद सेकंडों में कर सकते हैं। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन और देख लेते हैं फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, दस प्रतिशत वार्षिक ब्याज की दर से किस राशि का दो वर्ष में साधारण ब्याज पाँच सौ रुपये हो जाएगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पर अब की बार हमें मूलधन नहीं दिया है, तो हमें मूलधन नहीं दिया है तो उस समय हम क्वेश्चन को किस तरह से करेंगे, बहुत ही आसान तरीका है, सेम कंसेप्ट को यूज करना है, सेम ट्रिक को यूज करना है, उसके माध्यम से हम क्वेश्चन का हल निकाल पाएंगे। तो चलिए फ्रेंड्स देख लेते हैं। तो सबसे पहले मैंने आपको बताया था कि हंड्रेड लिखते हैं और हंड्रेड के सामने लिखते हैं मूलधन, लेकिन मूलधन हमें नहीं दिया है तो इसके आगे लिख लेंगे एक्स। तो हंड्रेड अपॉन क्या करते हैं, दर और समय की मल्टीप्लिकेशन। तो दर यानी कि दिया है टेन इंटू समय दिया गया है हमारा दो वर्ष और इस गलटू लगाएंगे अपॉन, इसके नीचे लिखेंगे ब्याज, और ब्याज हमें दिया गया है फ्रेंड्स कितना, पाँच सौ। अभी सिंपल कैलकुलेशन कर लीजिए, यहाँ से दस से सौ काट देते हैं, ये हमारा कितना आ गया दस, दो से दस काटेंगे कितना आ गया पाँच। तो फ्रेंड्स अभी हमारा x is equal to कितना आएगा, x is equal to आएगा फाइव हंड्रेड इंटू फाइव, यानी कि कितना आया हमारा टू फाइव जीरो जीरो। तो फ्रेंड्स टू फाइव जीरो जीरो ये हो गया हमारा मूलधन, क्योंकि इसमें फ्रेंड्स हमें पूछा गया है किस राशि का, यानी कि किस राशि का मतलब मूलधन। तो मूलधन की वैल्यू हमारी कितनी आई, टू फाइव जीरो जीरो, ये हो गया हमारा मूलधन। इसी का हमें मान ज्ञात करना था। तो फ्रेंड्स इस तरह से हमने बहुत ही कम समय में क्वेश्चन को हल किया है और उम्मीद करता हूं कि आपको ये वीडियो पसंद आ रहा होगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं friends. Next question, next question में है पाँच प्रतिशत वार्षिक ब्याज की दर से कितने समय में साधारण ब्याज से पाँच सौ रुपये का मिश्रधन छः सौ रुपये हो होगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पर क्वेश्चन को कुछ नहीं करना है, सेम ट्रिक का यूज़ करेंगे और उस ट्रिक के यूज़ करने से हम क्वेश्चन को हल कर पाएंगे। तो फ्रेंड्स हमें ट्रिक में क्या-क्या चाहिए, हमें ट्रिक में चाहिए उसका साधारण ब्याज चाहिए, मूलधन चाहिए और दर या फिर समय। तो फ्रेंड्स यहाँ पर देखेंगे हम सबसे पहले इसका साधारण ब्याज निकाल लेते हैं। तो साधारण ब्याज क्या होता है, मिश्रधन में से यदि हम मूलधन को माइनस कर देते हैं तो हमारा क्या आता है, साधारण ब्याज। तो मिश्रधन कितना दिया गया है यहाँ पर छः सौ रुपये, छः सौ में से पाँच सौ घटा दीजिए तो हमारा आ जाएगा सौ रुपये साधारण ब्याज। तो साधारण ब्याज हमें मिल गया, मूलधन हमें मिल गया। तो अभी सेम ट्रिक का हम यूज़ करते हैं फ्रेंड्स। सेम ट्रिक क्या है हमारी कि सबसे पहले हंड्रेड लिखते हैं और हंड्रेड के सामने मूलधन लिखते हैं और मूलधन हमारा कितना है फ्रेंड्स, पाँच सौ रुपया। अपॉन करते हैं दर और समय का मल्टीप्लिकेशन। दर कितना है पाँच और समय कितना दिया गया है फ्रेंड्स, यहाँ पर पूछा गया है कितने समय में, यानी कि समय की वैल्यू हमें निकालनी है। तो ये इक्वल हो गया और पाँच सौ बटे आएगा हमारा कितना ब्याज, जो कि अभी हमने साधारण ब्याज निकाला है। तो यहाँ से कट कर दीजिए, फाइव टाइम्स कट हो जाएगा, पाँच से इसको कट कर सकते हैं तो यहाँ पर ट्वेंटी आ जाएगा। तो five x is equal to हमारा कितना आ गया फ्रेंड्स ट्वेंटी, या फिर एक्स is equal to कितना आया फोर, एक्स is equal to कितना है फोर, तो फोर कितना है वर्ष। तो चार वर्ष में पाँच सौ रुपये का जो मिश्रधन है वो छः सौ रुपये होगा। तो इसका राइट आंसर होगा कितना, फोर ईयर, यानी कि चार वर्ष। तो फ्रेंड्स इस तरह से हमने क्वेश्चन को बहुत ही कम समय में हल कर पाए हैं। यदि आपको सॉल्यूशन चाहिए तो सॉल्यूशन मैंने दिया हुआ है, आप देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं friends. Next question and the last question of this video friends, Suresh ने शाम से दो हजार रुपये दो प्रतिशत वार्षिक। तो फ्रेंड्स यहाँ पर हम देखेंगे जो क्वेश्चन दिया गया है कि सुरेश ने शाम से दो हज़ार रुपये दो प्रतिशत वार्षिक ब्याज की दर से पाँच वर्ष के लिए उधार लिए, तो पाँच वर्ष बाद सुरेश को कितना धन, यानी कि कितने धन को शाम को वापस करना पड़ेगा। बहुत ही आसान क्वेश्चन है फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं। यहाँ पर फ्रेंड्स हमें मिश्र धन बताना है कि टोटल हमारा मूलधन प्लस उसमें जो ब्याज ऐड होने के बाद में कितना धन सुरेश शाम को वापस करेगा। तो फ्रेंड्स सिंपल है, क्वेश्चन वही है, क्वेश्चन में ट्रिक वही है, जस्ट हमें इस क्वेश्चन को समझना है और करना है। सेम ट्रिक के माध्यम से इसको हम हल करेंगे। तो आप देखेंगे फ्रेंड्स, सबसे पहले हम हंड्रेड लिख लेते हैं क्योंकि हंड्रेड परसेंट हम मूलधन मानते हैं। तो हंड्रेड is equal to यानी कि हंड्रेड के सामने क्या लिखते हैं, मूलधन, और मूलधन हमारा कितना है फ्रेंड्स, दो हज़ार रुपये। तो दो हज़ार रुपये हमने इसके सामने लिख दिया है। अभी हंड्रेड के नीचे क्या लिखते हैं, दर और समय का मल्टीप्लिकेशन। तो दर हमारी कितनी है दो और समय हमारा है पाँच, इस गल टू बीच में लगाएंगे और फ्रेंड्स यहाँ पर इसके नीचे लिखेंगे ब्याज। तो यहाँ पर फ्रेंड्स हम देखेंगे ब्याज हमें नहीं दिया है क्वेश्चन में, तो ब्याज सबसे पहले हम निकालेंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ से अभी क्वेश्चन को कर दीजिए सोल्व। कैसे करेंगे, पाँच से ये कट गया कितना बीस, और बीस से दो से ये कट गया कितना हो गया दस, और दस से जब हम x यानी कि दस से ये दो हज़ार कटेगा तो यहाँ आएगा दो सौ। तो x की वैल्यू हमारी कितनी आएगी फ्रेंड्स दो सौ, यानी कि दो सौ हमारा कितना आ गया फ्रेंड्स ब्याज आ गया। तो ब्याज हमारा आया दो सौ, मूलधन हमारा कितना है दो हज़ार, तो मिश्र धन कितना होगा फ्रेंड्स, तो मिश्र धन बराबर क्या होगा मूलधन प्लस ब्याज, तो यानी कि दो हज़ार प्लस दो सौ, तो ये हो गया हमारा बाईस सौ। तो बाईस सौ क्या हो गया हमारा मिश्र धन, और ये वह राशि है फ्रेंड्स जो सुरेश शाम को वापस करेगा। तो कितना वापस करेगा बाईस सौ रुपया वापस करेगा। यही हमारा क्या है इस क्वेश्चन का आंसर। तो फ्रेंड्स इस तरह से हमने बिना किसी फॉर्मूले के यूज़ करते हुए क्वेश्चन को हल किया है और आई होप कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। यदि आपको वीडियो पसंद आया है तो फ्रेंड्स इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा फ्रेंड्स लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा फ्रेंड्स इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स में व्हाट्सअप और फेसबुक ग्रुप पर शेयर कर दीजिए फ्रेंड्स, जिससे उनकी भी हेल्प हो सके और इस शॉर्ट ट्रिक का उन्हें भी पता लग सके। तो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इसी टाइप की ट्रिक्स के साथ में। तब तक के लिए आपका दिन शुभ हो, मंगलमय हो। और फ्रेंड्स यदि आपने अभी तक चैनल की प्लेलिस्ट को विजिट नहीं किया है तो चैनल की प्लेलिस्ट का जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया गया है। और फ्रेंड्स चैनल के यानी कि इस वीडियो के लास्ट में भी हमने थंबनेल लगा दिया है। यदि आपने इससे पहले के वीडियो नहीं देखे हैं तो आप उन सभी वीडियो को आप देख सकते हैं जिनमें हमने शॉर्ट ट्रिक्स का यूज़ किया है। तो चलिए फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आपका दिन शुभ हो, मंगलमय हो और इसी शुभकामना के साथ आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय Bharat। Thanks for watching this video.